इस बार के Pro Kabaddi सीजन में हमें टोटल 12 नहीं 13 Captains देखने को मिल जाएंगे। अब वो कैसे, इस वीडियो में आपको सभी टीमों के Captains के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें एक ऐसी टीम है जिनके दो कप्तान अनाउंस हुए हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। और शुरुआत करते हैं defending champions Jaipur Pink Panthers के साथ। जो जयपुर पिंक पैंथर्स के जो कप्तान है वो बिल्कुल सेम ही रहने वाले हैं, सुनील कुमार लीड करेंगे जयपुर पिंक पैंथर्स को। Pro Kabaddi Season 10 में कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिला है। वहीं पे पिछले सीजन की फाइनलिस्ट टीम पुनेरी पलटन की बात की जाए तो पुनेरी पलटन के कप्तान चेंज हुए हैं, because Fazal Atrachali Pune की टीम में नहीं है, तो असलम इनामदार लीड करने वाले पुनेरी पलटन को Pro Kabaddi Season 10 में। बेंगलुरु बुल्स की तरफ बढ़े तो बेंगलुरु बुल्स के कप्तान Pro Kabaddi Season 10 में सौरभ नंदल रहने वाले हैं। नया कप्तान अनाउंस हुआ है जो मुझे अच्छा लगा, डिफेंडर को कप्तानी का रोल दिया गया है जिससे बेंगलुरु बुल्स की टीम अच्छा खेल पाएगी एंड ये अच्छे पिक हुए हैं। सौरभ नंदल कप्तान हो गए एंड वाइस कप्तान विकास कंडोला को अपॉइंट किया गया है। तमिल थलाइवास की तरफ बढ़े तो तमिल थलाइवास के भी कप्तान सेम रहने वाले जो यहाँ पे सागर राठी थे। पिछले बार पवन सहरावत के एब्सेंस में सागर राठी कप्तान थे एंड इस बार भी सागर राठी को तमिल थलाइवास का कप्तान बनाया गया है। दबंग दिल्ली की बात करते हैं तो दबंग दिल्ली के कप्तान Pro Kabaddi Season 10 के लिए नवीन कुमार रहने वाले, कोई भी चेंज नहीं हुआ है। नवीन कुमार पिछले सीजन भी कप्तान थे, इस बार भी दबंग दिल्ली के कप्तान रह गए। यूपी योद्धास की तरफ बढ़े तो यूपी योद्धास की टीम ने कप्तान में कोई भी बदलाव नहीं किया। पिछले बार मिड सीजन में कप्तान अनाउंस किया था जो यहाँ पे प्रदीप नरवाल थे एंड इस बार भी कप्तान प्रदीप नरवाल रहने वाले एंड प्रदीप यूपी योद्धास को लीड करते हुए दिख जाएंगे Pro Kabaddi Season 10 में। अब इससे पहले वो टीम के बारे में बताऊं जिसके दो कप्तान हैं, इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप आईपीएल में इंटरेस्टेड हो, आज लास्ट डेट था सभी प्लेयर्स को सबमिट करने का कि कौन-कौन से प्लेयर्स ऑक्शन में जाएंगे एंड ऑक्शन के जो प्लेयर लिस्ट आज अनाउंस हो जाने वाला है। IPL Auction के हर एक अपडेट अगर आपको सबसे पहले जानना है तो आप Cricketgully Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे आपको हर एक अपडेट IPL Auction एंड साथ ही साथ जो भी क्रिकेट के अपडेट्स आते हैं सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो जिनको भी क्रिकेट के अपडेट सबसे पहले जानने, Cricketgully Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम पे जाके at the rate Cricketgully search कीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे देने वाला हूँ। बात करते हैं हरियाणा स्टीलर्स के। हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने दो कप्तान अनाउंस किया है इस बार के Pro Kabaddi सीजन के लिए, जिसे हम को Captains कहेंगे। मोहित नंदल एंड जयदीप दहिया कप्तान हो गए, साथ ही में कप्तान हो गए, जिसे हम जॉइंट कैप्टन भी कह सकते हैं। एंड ये दोनों ही प्लेयर्स कप्तानी करते हुए दिख जाएंगे। पहले तमिल थलाइवास की टीम ने दो वाइस कप्तान अनाउंस किया, जो यहाँ पे अजिंक्य पवार थे एंड साथ ही साथ साहिल गुलिया थे। एंड हरियाणा स्टीलर्स की टीम ने दो कप्तान अनाउंस किया, जो यहाँ पे मोहित एंड जयदीप थे। दूसरे टीम की बात की जाए तो गुजरात जायंट्स की टीम ने भी कप्तान अनाउंस किया है, जो यहाँ पे ऑब्वियस फजल अत्राचली गुजरात जायंट्स को लीड करते हुए दिख जाएंगे। कोई भी बड़ा शॉकिंग डिसीजन नहीं था। एंड यू मुंबा की बात की जाए तो यू मुंबा की टीम ने कल ही जर्सी लॉन्च इवेंट में अपना कप्तान अनाउंस कर दिया, जो यहाँ पे सुरेंद्र सिंह है। सुरेंद्र सिंह अगेन यू मुंबा को लीड करते हुए दिख जाएंगे। Three time champions Patna Pirates की बात की जाए तो पटना पायरेट्स के कप्तान नीरज कुमार ही रहने वाले। पिछले बार भी नीरज कुमार थे, इस बार भी नीरज कुमार कप्तान रहेंगे। बंगाल वॉरियर्स की बात की जाए तो बंगाल वॉरियर्स के भी कप्तान में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिला है। मनिंदर सिंह ही लीड करने वाले हैं बंगाल वॉरियर्स को Pro Kabaddi Season 10 में। एंड आखिरी टीम की बात की जाए जो यहाँ पे तेलुगु टाइटंस की टीम है, तो तेलुगु टाइटंस के कप्तान Pro Kabaddi Season 10 में हाई फ्लायर पवन सहरावत रहने वाले हैं। इंडियन कबड्डी टीम के कप्तान तेलुगु टाइटंस के भी कप्तान रहेंगे पवन सहरावत। तो ये है वो तेरह कप्तान जो लीडिंग करते हुए दिख जाएंगे Pro Kabaddi Season 10 में अपने अपने टीम को। एंड कौन से कैप्टन के लिए आप ज़्यादा एक्साइटेड हो, कौन से कैप्टन को आप देखने वाले हो, आप कमेंट करके जरूर बताएगा। एंड इनमें से कौन सा कप्तान अच्छा परफॉर्मेंस भी दिखा सकता है, आप अपने प्रेडिक्शन कमेंट में बता सकते हो। और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको अपकमिंग डेज या फिर अपकमिंग वीक में देखने को मिल जाएगा, तो स्टे ट्यून्ड रहेगा। चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तेलुगु टाइटंस की टीम ने एक बहुत ही बड़ा प्लेयर को साइन किया है Pro Kabaddi Season 10 के लिए। कौन है वो जानने के लिए आप लेफ्ट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। एंड PKL 10 में सभी टीम के पहले मैच की क्या स्टार्टिंग सेवन रहने वाली है उस पर भी वीडियो बनाया है, वो वाला वीडियो भी अगर आपको देखना है तो राइट साइड पे क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.